हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? जय हिंद, happy independence day first of all. और आज क्लासेस वगैरह तो ऑफ है, जो ऑफलाइन भी क्लासेस जो मैं चल- लेता हूँ, तो आज की छुट्टी है। तो मैंने सोचा कुछ किया जाए, तो मुझे ख्याल आया कि एक वीडियो बना दिया जाए यूट्यूब वाले बच्चों के लिए, जिसमें आपका फर्स्ट क्लास financial management का, जो कि ऑनलाइन में तो हो गया है अभी, जो लाइव में था, तो एक मैं आपके लिए स्पेशली यूट्यूब वाले बच्चों के लिए कि क्या syllabus है और क्या-क्या रहेगा हमारा, ये हम एक बार देखते हैं, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि हम क्या सीख रहे हैं सर, हमारा है financial management. तो सर financial management को ना आप कहाँ कहाँ यूज होता है और है क्या, पहले हम इसके इंपॉर्टेंस को एक बार देख लेते हैं। Sir what is the financial management, right. तो financial management कहाँ कहाँ आने वाला है और कहाँ कहाँ यूज हो सकता है और हम इसे क्यों पढ़ें, क्योंकि कुछ कहीं कहीं यूनिवर्सिटी में, कुछ यूनिवर्सिटी में ऑप्शन में भी होते हैं। तो बच्चे बोलते हैं सर पढ़ के क्या फ़ायदा, मतलब क्या होगा, वो थोड़ा सा इजी सा सब्जेक्ट चूज कर लेते हैं और इजी सा सब्जेक्ट चूज करने के बाद सोचते हैं चलिए ये ठीक था यार, बेटर था। लेकिन आप ध्यान दीजिएगा, financial management जो है ना, सबसे पहले तो आप BCom लेवल पे पढ़ते हो, और कुछ जगह पे ना स्कूल में थोड़ा हिंट दिया जाता है, बट मैं उसको कंसिडर नहीं करता BCom लेवल पे। अब सर BCom के बाद आपकी जर्नी खत्म नहीं होती, आपकी जर्नी आगे जाती है। जैसे BCom कंप्लीट हो जाएगा आपका, आपकी जर्नी टू बी कंटिन्यू आगे जाएगी। आगे जाने के बाद जो मेजर हमारे पास ऑप्शन बचते हैं, हम एमकॉम की तरफ बढ़ जाएँगे, ठीक है, या फिर हम कॉमर्स बैकग्राउंड की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। कुछ बच्चे ऐसे हैं BCom के बाद कोई और यूपीएससी करने लग गया या फिर एसएससी, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो अपने कोर स्ट्रीम को साथ लेके चल रहे हैं। या फिर कॉमनली एमबीए जो सबसे ज्यादा कॉमन है, इसके ऊपर हमारा सारा का सारा फोकस आ जाता है, क्योंकि विदाउट एमबीए ना आज के टाइम पे जॉब के अंदर थोड़ा सा ये रहता है कि आपको जो आपकी इंक्रीमेंट लगती है या प्रमोशन कह लो, वो बहुत डिले हो जाता है। अगर आपने एमबीए कर रखा है तो आपको बहुत जल्दी और एक अच्छी सैलरी मिल जाती है उस केस में, ठीक है ना। तो इसकी साइड जाएँगे। अब एफएम ना हमारा यहाँ पे है, अगर मैं एफएम की बात करें, एक मिनट, कुछ कलर आ जाओ भाई, कलर ठीक है। यहाँ पे एफएम है, इस जगह पे, इस जगह पे financial management है। कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से आपका कुछ पॉइंट पे ये कंपलसरी है और कुछ पॉइंट पे ऑप्शनल है।
सर एमकॉम के अंदर एफएम है और यहाँ पे किसी ना किसी सेमेस्टर में आपको कंपलसरी हो ही जाता है। सर एमबीए के अंदर financial management है, ठीक है। इसके बाद हम आगे कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं गवर्नमेंट जॉब में भी जिसमें जैसे यूपीएससी ले लो, अगर आप यूपीएससी का प्लान कर रहे हो तो जाहिर सी बात है आप कॉमर्स बैकग्राउंड है तो अपने उसके अंदर सब्जेक्ट्स चूज करने होते हैं एडिशनल मेन ये सारी चीज़ें, या फिर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो आप उसके अंदर भी ऐसे सब्जेक्ट्स को चूज करते हो ये सारी चीज़ें, तो वहाँ पे भी आपका एफएम आएगा। एफएम नीट वगैरह की तैयारी करने की सोच रहे हो तो वहाँ पे भी आपका एफएम आएगा, क्योंकि एमकॉम के बाद कुछ लेक्चरर के लिए सोचते हैं, कुछ सोचते हैं सर लेक्चरर के लिए बन जाए, ठीक है ना। तो मैं नीट बेसिकली मैंने गलत बोल दिया, मेरे दिमाग में वो चल रहा था साइंस का, मैंने गलत बोल दिया, नीट नहीं नेट के एग्जाम की तैयारी के लिए, नेट की नेस, नेट की एनटीए, तो नेट के एग्जाम की तैयारी के लिए भी आपको एफएम, नीट तो साइंस वालों का था, वो कई बार होता है ना मिक्स हो गया, चलो। तो यहाँ पे भी आपको एफएम पढ़ना पड़ेगा अगर आप जैसे कॉमर्स का पूरा का पूरा चूज करते हो। देन मैं एक इंपॉर्टेंस बता रहा हूं कि हमें आगे कहां कहां आ सकता है। इसके बाद हमारे कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज हो जाता है जैसे सीए, सीएस और सीएमए, ठीक है। ये तीन कोर्सेज है जो प्रोफेशनल इंडिया में काउंटेड होता है और तीनों का लेवल लगभग लगभग मैं सेम मानता हूँ, लेकिन लोगों का बोलना है सर सीए थोड़ा मुश्किल होता है, सीएस आसान होता है और सीएमए भी आसान होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, पढ़ना सब में पड़ता है, ठीक है ना। आप जो चीज़ नहीं पढ़ोगे वो मुश्किल है, जो चीज़ आप पढ़ोगे वो चीज़ आसान है। तो सर इस लेवल पे भी आपको हर एक पॉइंट पे, चाहे आप कोई भी कर लो, सीए कर लो, सीएमए कर लो, सीएस कर लो, किसी पे भी आपको एफएम, एफएम का मतलब पता है क्या, financial management को मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे भी एफएम है। इसके बाद किसी आप अदर कोर्स में चले जाते हो, अदर यानी इंटरनेशनली कोर्स है, अगर वहां चले जाते हो उसमें क्या क्या हो सकता है सर, सीएफए में चले गए आप, या आप चले गए एसीसीए में। अब क्योंकि मैं, मैंने कहा स्टूडियो मैंने अपना खुद का ही सेटअप तैयार करा है अभी, तो अब मैं इन सब चीज़ों पे भी लेके आऊँगा आफ्टर ग्रेजुएशन क्या बेस्ट रहेगा, ठीक है ना, क्योंकि उस टाइम पे मेरे को टाइम ही नहीं मिलता था। एसीसीए हो गया, अब एसीसीए के बाद या फिर आपका और भी कुछ इंटरनेशनल कोर्सेज है जिसके अंदर आपको एफएम की जरूरत पड़ेगी।
ठीक है। सर क्या समझाना चाह रहे हो आप, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। financial management BCom में अगर बच्चे ने नहीं पढ़ा, ठीक है, अगर बच्चे ने financial management BCom में मान लेते हैं वन परसेंट केस में मान लेता हूँ वर्स्ट से वर्स्ट के नहीं पढ़ाई की, तो वो यहाँ पे financial management नहीं कर पाएगा। सीधी बात है, आपने पहले नहीं पढ़ा। जिस प्रकार आपको मैथ्स में दिक्कत आई ना, ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं लिया तो ग्रेजुएशन में फिर दिक्कत आ गई। लेकिन फर्क ये था ग्रेजुएशन में आपको मैथ्स का कोचिंग मिल रहा है, यहाँ पे आपको कोई पर्टिकुलर कोचिंग नहीं मिलने वाला, आपको सेल्फ पढ़ना है। मास्टर का मतलब होता है कि भाई आप इतने कैपेबल हो गए हो कि आप अच्छे से पढ़ सकते हो, तो आपको यहाँ सेल्फ पढ़ना है, यहाँ पे कोचिंग नहीं मिलेगा। और अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है और देन आप यहाँ पे आओगे तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छे से आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगा और कर पाओगे। सेम बात करूँ मैं नेट के अंदर, यहाँ पे भी आपको पढ़ना पड़ेगा एफएम, कुछ ना कुछ पॉइंट आ जाता है, ऐसा नहीं करूँगा पूरा सब्जेक्ट आ रहा है, यहाँ पे तो पूरे पूरे सब्जेक्ट, यहाँ कुछ पॉइंट आ जाते हैं। सी ए सी एस में तो भर के है, जितना BCom में है ना उससे मान के चलो BCom के अंदर एटी परसेंट है, twenty percent more C A C S में आ जाता है हमारा, तो वहाँ पे भी हमें ध्यान देना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे भी इससे ज्यादा, इसके अंदर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट वगैरह आ जाता है। जैसे हमारे financial management को दो हिस्से में तोड़ दिया गया है, एक है हमारा फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट के नाम से और एक financial management, तो इन दोनों को मिला दिया जाए तो ये प्रॉपर पूरा financial management बन जाता है। तो ये चीजें हैं हमारी टोटल। तो अगर आप कॉमर्स फील्ड में अपना करियर सोच रहे हो कि सर हम कॉमर्स फील्ड के अंदर अपने करियर को देखते हैं, तो you should opt financial management, आपको financial management लेना चाहिए जिनके ऑप्शन में आ रहा है। और मैं कहूँगा कि बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, सिंपल सा सब्जेक्ट है, हम पूरे syllabus की भी डिस्कस कर लेंगे एक तरीके से, फर्स्ट है। तो मेरे हिसाब से जितने जगह मैंने बताया है तो आप खुद डिसाइड करिएगा कि आपके लिए, मैं तो कहूँगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है financial management आपके आगे करियर को बूस्ट करने में, ठीक है ना। सर इस सब्जेक्ट में होता क्या है financial management में? देखिए फाइनेंस का मतलब क्या होता है, बड़े सिंपल शब्द में समझते हैं financial management क्या होता है। फाइनेंस का मतलब होता है बेसिकली पैसा, है ना, और मैनेजमेंट का मतलब होता है अरेंज, मतलब उसको ध्यान रखना। तो financial management, अब पैसे को सही जगह पे यूटिलाइजेशन करना, ये सब्जेक्ट का कोर थीम है। अब पैसे का सही जगह पे यूटिलाइजेशन करने की बात करें तो कोई हमारा चार्टेड अकाउंटेंट नहीं करेगा, कोई हमारा एमबीए वाला बंदा नहीं करेगा। ये जो financial management से रिलेटेड होता है ना, ये सबसे जो डिसीजंस लिए जाते हैं सब्जेक्ट्स का मेन जो यूसेज होता है, यूसेज बोल रहा हूँ, ऑर्गेनाइजेशन में सबसे टॉप लेवल पे होता है कि हमें ये इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना, ये इन्वेस्टमेंट खरीदना है, हमें इस एसेट्स को खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, नए प्लांट लगाने चाहिए नहीं लगाने चाहिए। तो सबसे ऊपर टॉप लेवल पे ये सारी चीजें की जाती है। तो उस चीज को लेके ये सब्जेक्ट बना हुआ है कि वो डिसीजन लेंगे तो किस तरीके से लेंगे। यहाँ पे कोई लेजर नहीं है, कोई जर्नल नहीं है, कोई अकाउंट नहीं है, बस कंसेप्चुअल है।
जैसा कि आपने आ, पहले आपने करे क्वेश्चंस अभी अकाउंट्स के अंदर किए, इतने सारे जर्नल एंट्री, इतने बड़े बड़े आपके अकाउंट बनते थे, यहाँ पे एक क्वेश्चन दस लाइन से ज्यादा का होगा ही नहीं, आठ से दस लाइन मैक्स टू मैक्स, इससे बड़ा होगा नहीं। चाहे पंद्रह नंबर का भी क्वेश्चन आ जाए तो इतना ही बड़ा होगा, चाहे बीस का क्वेश्चन आ जाए, लेकिन वो आप तभी कर पाओगे जब आपको उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। इसके अंदर पेपर मैक्सिमम बच्चों का, जितने टाइम से मैं पढ़ा रहा हूं, मैक्सिमम जिन बच्चों ने, देखो हर बच्चे का नहीं बोल रहा, मैक्सिमम बच्चे जिन्होंने स्टार्टिंग से लेके चले हैं उनका ढाई घंटे में पेपर खत्म हो जाता है। रीजन इतना लेंदी नहीं होता, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी है तो कोई दिक्कत नहीं हो, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। आप सोचोगे कि हम इसमें तुक्का, जैसे अकाउंट्स के अंदर आपने ग्यारहवीं बारहवीं फर्स्ट ईयर पढ़ा अकाउंट्स, तो वहां पे कहीं थोड़ा दिमाग भी चला लोगे, यार ये एंट्री ऐसे हो जाएगी, एंट्री यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं, क्योंकि एंट्री नहीं है यहाँ पे, कोर कॉन्सेप्ट एकदम प्योर फाइनेंस से रिलेटेड बातें की जाती है। तो ये हमारा छोटा सा एक ये था। अब हम syllabus की अगर हम बात करें तो कितने चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं सर, पहले मैं syllabus भी दिखा दूं, क्योंकि बच्चे फिर बाद में ऐसा ना सोचे कि सर आपने तो बहुत सारी चीजें बताई, अब ऐसा कुछ दिख नहीं रहा। ये हमारा टोटल syllabus है। अब एग्जाम के ऊपर डिपेंड करता है कि एग्जाम हमारा हंड्रेड का भी हो सकता है, एग्जाम हमारा सेवेंटी फाइव का भी हो सकता है, दोनों पे डिपेंड करता है। एग्जाम हंड्रेड का भी हो सकता है और सेवेंटी फाइव का भी हो सकता है। अब हमारा यूनिट पांच होते हैं हर एक एग्जाम में, आपको ये बात भी पता है, तो पांच ही यूनिट होंगे हर एक एग्जाम में। हर एक एग्जाम मतलब किसी भी सब्जेक्ट को उठा लीजिए, हर जगह पे पांच यूनिट रखते हैं और हर एक यूनिट इक्वल मार्क्स का लगभग लगभग होता है। यहाँ पे तो सारे यूनिट इक्वल मार्क्स के हैं। लेट सपोज मैं मान लेता हूँ पिछहत्तर का सेवेंटी फाइव का पेपर आने वाला है। अगर आपका सेवेंटी फाइव का एग्जाम आने वाला है तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में ये फिफ्टीन मार्क्स का यूनिट होने वाला है, ये फिफ्टीन मार्क्स का यूनिट होने वाला है और ईच एंड एवरी फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का है। अकाउंट से जैसा ऐसा नहीं है कि एक पच्चीस का और एक पंद्रह का हो जाए, सारा का सारा ये रहने वाला है। Sir first chapter introduction, sir दुनिया की कोई भी किताब उठा लो उसके अंदर फर्स्ट चैप्टर इंट्रोडक्शन होता है, चाहे इकोनॉमिक्स उठा लो, मैथ्स उठा लो, अकाउंट्स उठा लो, कि अबाउट चैप्टर बताया जाता है कि होता क्या है। तो ये तो है हमारा पूरा थ्योरी का चैप्टर। सर इसमें से क्वेश्चन पूछा जाएगा? जी हाँ, इसमें से टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, फर्स्ट क्वेश्चन जो होता है। सेकंड आपका मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस, ये बेसिकली है time value of money. Time value of money sir ये क्या होता है टाइम वैल्यू ऑफ मनी? जो हमने सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट वाला एक चैप्टर मैथ्स में भी कभी ना कभी किया हुआ है। कंपाउंड इंटरेस्ट, इतने पैसे को हम कितने दिन में डबल कर सकते हैं, डबल है ना, डबल वाली बात, तो कितने दिन में हमारा कितने पैसे इकट्ठा हो जाएगा, वो सारी चीजें। तो ये है time value of money. Sir इस वाले चैप्टर में से भी क्वेश्चंस पांच नंबर छह नंबर का इस तरीके से पूछा जाएगा। अगर ये नौ का आया तो ये छह का आएगा, दस का है तो पांच का है। ये टोटल कंप्लीट हो गया और कुछ नहीं है। सर बेसिकली यहाँ पे दूसरे यूनिट की बात अगर करें ना, तो यहाँ पे मैंने ये लिखा हुआ है क्या, आ, कलर ढंग का नहीं मिल रहा यार, ब्लैक ही ले लेते हैं। ये कैपिटल बजटिंग एंड इंट्रोडक्शन, ठीक है ना, और एक है कैपिटल बजटिंग एंड टेक्निक, आप देख पा रहे होगे। तो बेसिकली मैं इन दोनों चैप्टर को ना, मैं सिंगल चैप्टर जब मैं पढ़ाऊंगा आपको तो एक ही चैप्टर के अंदर कंसीडर के कर, करके कराऊंगा। तो हालांकि कहने को मैंने इसको दो चैप्टर, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का syllabus ना अलग-अलग जगह से मैच करते हैं, फिर वो परेशान होते हैं। कुछ बच्चे कहते हैं सर हमारे du के अंदर तो ये syllabus है, कुछ बच्चे बोलते हैं सर बुक में तो ये है, कुछ बच्चे कहते हैं हमारे यूनिवर्सिटी ने ये बोला है। तो कई बार कुछ चैप्टर को मर्ज कर दिया जाता है। जैसे मैं कैपिटल बजटिंग को एक चैप्टर मानता हूँ, आरपी रस्तोगी बुक के अंदर कैपिटल बजटिंग को दो चैप्टर के अंदर डिवाइड किया गया है, दो चैप्टर में, ठीक है ना, इंट्रोडक्शन और एक टेक्निक। du में सिर्फ बोला गया है कैपिटल बजटिंग, इवेल्युएटिंग टेक्निक वगैरह बोला हुआ है, तो वो सारा चीजें। अगर आपको कैपिटल बजटिंग दिख रहा है तो मैं पूरा कैपिटल बजटिंग कराने वाला हूं, इसके अंदर ऐसा नहीं कि कुछ छूटेगा। यूनिट नंबर थ्री के अंदर हमारे कितने चैप्टर हैं, पांच, छह, सात, आठ, पांच चैप्टर। पांच चैप्टर में से जो हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर है, एक ये थ्योरी का चैप्टर है, बाकी सारे के सारे बहुत छोटे-छोटे से प्रैक्टिकल चैप्टर हैं, जो कि मान के चलो मैक्सिमम एक चैप्टर अगर कोई भी ले लो तो तीन घंटे से ऊपर का कोई चैप्टर नहीं है, तीन घंटे, तीन चार घंटे ऐसे चैप्टर हैं। और हम प्रैक्टिस करते हैं तो उसे पांच घंटे एक चैप्टर जा सकता है, यानी चार से पांच क्लासेस का चैप्टर है। तो ये है सर, यूनिट में मार्क्स बताने की जरूरत नहीं है, ये भी फिफ्टीन मार्क्स का है। डिविडेंड डिसीजन बहुत आसान चैप्टर, ये एक ही चैप्टर है हमारा, ठीक है ना, एक ही चैप्टर है अकेला, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, तो फिफ्टीन मार्क्स का ये क्वेश्चन आ जाएगा आपका, ठीक है। इसके बाद working capital, operating cycle, receivable management या फिर मैनेजमेंट ऑफ कैश या इन्वेंट्री मैनेजमेंट, ये पूरा एक ये एक यूनिट है। इसमें से इन दोनों में से ज्यादातर प्रैक्टिकल आने के चांसेस होते हैं और इन दो इनमें से एग्जाम ना थ्योरी की तरफ फोकस करता है, मैक्सिमम चांस है, वैसे प्रैक्टिकल ही आते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये था हमारा ओवरऑल पूरा का पूरा एक syllabus financial management का कि क्या है। टोटल चैप्टर्स के टर्म्स में हम बात करें तो हमने इसको चैप्टर्स के टर्म्स में 15 चैप्टर में डिवाइड किया हुआ है, जो कि हम धीरे-धीरे पढ़ते जाएंगे और सारी चीजें करते जाएंगे। तो फर्स्ट क्लास ही मान लो आपको एक चैप्टर का ओवरव्यू इंट्रोडक्शन मिल गया है, और इसके साथ-साथ हम इसके अंदर पहले कौन से चैप्टर पढ़ने वाले हैं। अभी देखो आ, क्लास तो वैसे स्टार्ट हो चुकी है, तो हम पहले चैप्टर है ना, क्योंकि किताब में सीख कुछ चीजें ऐसे मुझे लगता है, मेरा कहना है कि मैं, क्योंकि मैंने ना ऑफलाइन पढ़ाया हुआ है, और ऑफलाइन कहाँ पढ़ाया हुआ है, वहां पे जहाँ पे बच्चे बहुत ज्यादा ब्रिलियंट या फिर बहुत ज्यादा मतलब होशियार नहीं है जहाँ के स्टूडेंट, कि वो पढ़ने पे इतना ध्यान नहीं देते, लापरवाही। तो उन बच्चों को पढ़ाने के बाद मुझे पता चलता है कि भाई बच्चों को पहले क्या चीजें देना चाहिए, ठीक है ना, पहले क्या चीजें प्रोवाइड करना चाहिए। तो चैप्टर्स हम सारे करेंगे, लेकिन मैं अपने हिसाब से पहला जो फर्स्ट चैप्टर है ना, मैं ये वाला चैप्टर उठाता हूँ, क्योंकि ये चैप्टर ना कहीं ना कहीं इस चैप्टर का रेफरेंसिंग हर चैप्टर में आता रहता है। तो हम पहला चैप्टर ये स्टार्ट वैसे तो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और करीब डेढ़ दो घंटे की क्लासेस थी, उसके अंदर ये लगभग हमने फिफ्टी परसेंट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, बट धीरे धीरे यूट्यूब पे भी आ जाएगा, उसकी चिंता मत करिए। नाउ तो ये सारा का सारा प्रोसीजर था। अब मैं बात करूँ सर बुक की, तो बुक मैंने कई बार बताया है, तो मैं सिंपल एक बार फिर बता देता हूं आपको। बुक का नाम है, चाहे बच्चा आ, semester 3 का हो, 5 का हो, कोई भी बच्चा हो, आपका बुक है आरपी रस्तोगी। आरपी रस्तोगी ये राइटर का नाम है, आप कहीं से भी दिल्ली में ले सकते हैं, ऑनलाइन अमेजन पे पड़ा हुआ है और सारी चीज़ें पड़ा हुआ है। जिसको नहीं मिल रहा वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं WhatsApp पे सारी चीज़ें डाल दूंगा और फिर आप उसको बुक्स का लिंक आपको दे देंगे, आप वो बाय कर सकते हो, ठीक है ना। और प्लीज़ आप सभी बच्चों से एक रिक्वेस्ट है कि आप पीडीएफ की डिमांड ना करें। पीडीएफ पता है कॉपीराइट का बहुत बड़ा इशू होता है, आपने भी सुना होगा कितने सारे चैनल्स ऐसे बंद हो गए यूट्यूब पे, स्ट्राइक्स आ गए, तो वो कॉपीराइट्स की वजह से आते हैं। तो ना तो हमारे पास पीडीएफ होता है, ना ही हम प्रोवाइड कर सकते हैं क्लियरली। आप बुक ले लीजिए, क्योंकि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो उसके ऊपर थोड़ा इन्वेस्ट तो आपका करना बनता है। अब बात करें सर, सर बुक भी हो गया, अब जो क्लासेस चल रही हैं आप सभी को पता है क्लासेस ऑनगोइंग है, एक क्लास हो चुका है, एमडब्ल्यूएफ में क्लासेस ले रहा हूं और टाइमिंग है हमारा सेवन टू नाइन का, सेवन टू नाइन का ये लाइव क्लासेस का टाइमिंग है। और यूट्यूब पे मैं क्लासेस अपलोड करता रहूँगा, जैसे जैसे वीडियो कन्वर्ट होता रहेगा और हम अपलोड करते रहेंगे। मेरी कोशिश है कि मैं यूट्यूब पे फास्ट करूं, लेकिन उसके लिए सिस्टम बहुत हैवी चाहिए, क्योंकि एक वीडियो को ना कन्वर्ट होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। अगर मैं छोटी सी वीडियो, और मेरे पास एक वीडियो नहीं डेली देखोगे, अभी मेरे थोड़ा सा कम हो गया क्योंकि छुट्टी पे चले गए हैं, जो एक वीडियो कन्वर्ट करता है लड़का तो वो छुट्टी पे चले गया है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि बहुत परेशानी हो जाती है, क्योंकि 3 से 4 क्लास है, इकोनॉमिक्स भी है और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, एफएम हो गया या semester 1 का मैं एफए भी पढ़ा रहा हूँ, फिर बिजनेस स्टैट्स हो गया। तो हम एक दिन में 2-3 से ज़्यादा वीडियो कन्वर्ट ही नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम ज़्यादा लंबी वीडियो कन्वर्ट करेंगे रेंडरिंग में बहुत टाइम लगता है। जो रेंडरिंग करता होगा उनको पता होगा कि रेंडरिंग में टाइम लगता है। मेरा पीसी भी इतना हाई रेंड नहीं है, आई फाइव है, तो टेम टाइम टेकिंग ज़्यादा हो जाता है उसके अंदर, क्योंकि ग्राफिक कार्ड होता है इसके अंदर, वो सारी चीज़ें आपको पता होगा कि उतनी हाई रेंड है नहीं पीसी। तो ये सारा का सारा सर हमारा एक छोटा सा मैंने ओवरव्यू बताया कि सर आपके लिए financial management बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लाइफ के लिए, और साथ के साथ ये इतने इंपॉर्टेंट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे चैप्टर्स भी काफ़ी हैं। और मैं syllabus कुछ बच्चे पूछते हैं कब तक करा दोगे, जो बच्चे एप्लीकेशन पे यूट्यूब पे तो देखो मैं डालता हूँ, और कई बार आपने देखा है कि एग्जाम से पहले तक भी syllabus में डालने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ, नहीं डलता तो मैं बोलता हूँ भाई एप्लीकेशन पे आप पढ़ लो और पास हो जाओ, बस मेरी एक कहना है।
और बाकी जो बच्चे पेड हैं, कुछ बच्चे पूछते हैं बार बार कमेंट के अंदर कि सर मुझे बताइए, क्योंकि मैं कमेंट पढ़ता जरूर हूँ, तो उसी कमेंट में को पिक करके मैं कोई ना कोई एक वीडियो बना देता हूँ कि सर syllabus कब तक हो जाएगा। तो मैंने कहा आपके एग्जाम नवंबर एंड या दिसंबर स्टार्टिंग में है, तो आपका syllabus जो है अक्टूबर तक पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा, जो बच्चे लाइव में हैं। दूसरी बात, जिनके इंटरनल आ रहे हैं उनके लिए पूरा मैंने टेन ईयर, पूरा टेन ईयर, अभी टेन ईयर मार्केट में आया नहीं, लेकिन मैंने तो टेन ईयर के सारे मटेरियल्स रेडी कर दिए हैं, प्रिंटिंग के लिए गया हुआ है, तो पूरा का पूरा टेन ईयर मैंने रिकॉर्ड भी कर दिया है, रिकॉर्ड कर दिया है, और उनको पूरा टेन ईयर भी मिल जाएगा पहले से पहले प्री रिकॉर्डेड फॉर्मेट में एक तरीके से। जो अब इंटरनल होगा तो आपको मेरे ऊपर डिपेंडेंसी होनी नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं होना पड़ेगा सर आपके ऊपर डिपेंडेंसी? बिकॉज ऑफ, क्योंकि टेन ईयर के केस में या फिर मैं पहले से ही आपको वो चैप्टर रिकॉर्डेड फॉर्मेट में दे दूंगा, मैं जो पढ़ाऊंगा वो मैं बिल्कुल अपने स्टाइल से लेके चलूंगा, मतलब स्लो और अच्छे से पढ़ूं पढ़ाऊंगा मैं, अच्छे से पढ़ेंगे भी। और अगर किसी बच्चे का इंटरनल है, किसी बच्चे का कुछ और है, तो उन बच्चों को मैं कहना चाहूंगा उनको उस चैप्टर का मैं प्री रिकॉर्डेड अपनी वीडियोस दे दूंगा रिकॉर्ड करके अलग से, आप अपना इंटरनल दे दो और फिर मैं दोबारा कराऊंगा तो दोबारा भी पढ़ लेना, वो बस आपका पक्का हो जाएगा एक काम। तो होपफुली आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होगी, syllabus वगैरह। अगेन मैं जाते जाते बोलना चाहूंगा, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, और घर पे रहिए, अच्छे से रहिए और ध्यान रखिए अपना, बस बस मैं यही चाहूंगा। Thank you so much, मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में।